नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel perfect study GS में। दोस्तों आज से हम लोग शुरू करने जा रहे हैं Bihar gk, जिसमें हम लोग आपको देखेंगे बिहार एक परिचय, Bihar की जनसंख्या और महत्वपूर्ण तथ्य को देखने वाले हैं। दोस्तों यह सीरीज जो हम बिहार एक परिचय से स्टार्ट कर रहे हैं, यह आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों जितना भी मैं क्वेश्चन कराऊंगा वो आपको वीवीआई यानी कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है। दोस्तों यह जो हम प्रैक्टिस सेट कराएंगे यह आपको घटना चक्र का जो बुक है बिहार समसामयिकी की, उसी से कराने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों डेली हम एक टॉपिक लेकर आएंगे। आज का टॉपिक आपका है बिहार एक परिचय में जितना भी बिहार एक परिचय से संबंधित क्वेश्चन होगा उसको हम लोग देखेंगे। उसके बाद हम डेली टॉपिक वाइज इसको करेंगे। उसके बाद इस बुक को ख़त्म हो जाने के बाद उसके बाद हम दूसरा बुक बिहार से आपको सीरीज जब तक एग्जाम नहीं होने वाला है तब तक हम चलाते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देख लेते हैं आपको नाम में यानी कि Bihar जो है वह संभवतः बौद्ध विहारों की अधिकता के कारण इसका नाम Bihar पड़ा है। इसकी स्थापना जो हुआ है वह 22 मार्च को हुआ है। 12 दिसंबर 1911 को ग्यारह को बंगाल से पृथक प्रांत बनाने की घोषणा दिल्ली दरबार में हुई। 22 मार्च 1912 को Bihar एवं उड़ीसा संयुक्त प्रांत के गठन की घोषणा विधिवत जारी की गई। इससे पूर्व Bihar जो था वह अविभाजित बंगाल का भाग था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होकर Bihar एवं उड़ीसा यानी कि वर्तमान ओडिशा संयुक्त रूप से एक प्रांत के रूप में 1 अप्रैल 1912 को अस्तित्व में आया। हम लोग वन लाइनर के तरह ही क्वेश्चन को देखेंगे इसमें। फिर आपको 28 मार्च 1936 को Bihar के लिए पृथक विधान परिषद के गठन का आदेश पारित किया गया। 1 अप्रैल 1936 को Bihar एवं उड़ीसा दोनों अलग-अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आए। 25 अप्रैल 2000 को पृथक राज्य झारखंड के गठन के लिए Bihar राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को स्वीकृति प्रदान की गई। फिर आपको 2 अगस्त 2000 को लोकसभा ने एवं 11 अगस्त 2000 को राज्यसभा ने Bihar राज्य पुनर्गठन विधेयक 2000 को पारित कर दिया। आप लोग इसे नोट भी कर लीजिए क्योंकि जितना भी इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है वो आपको इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। 25 अगस्त 2000 को विधेयक पर राष्ट्रपति डॉक्टर के आर नारायणन की मंजूरी के साथ Bihar राज्य दो हिस्सों में विभाजित हो गया।
पंद्रह नवंबर 2000 को झारखंड एक नए राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। Bihar की राजधानी आपको पटना हो जाएगा। उच्च न्यायालय जो है वह पटना में है और पटना उच्च न्यायालय की स्थापना एक दिसंबर 1913 को हुआ था। यह आपको एग्जाम में पूछता है, वी वी आई क्वेश्चन है। और इसका उद्घाटन जो हुआ था वह तीन फरवरी 1916 को हुआ था। अब इसका देख लेते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्यों में क्रम। यह भारत का बारहवां यानी कि जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन के पश्चात आपको भारत का बारहवां राज्य हो जाएगा क्षेत्रफल की दृष्टि से। और सबसे बड़ा राज्य जो है आपको राज्य सबसे बड़ा राज्य है, बारहवां सबसे बड़ा राज्य हो जाएगा। उसके बाद राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेशों में समग्र रूप से यह तेरहवां स्थान है, यानी कि लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश को शामिल करने के पश्चात। जनसंख्या के दृष्टि से यह तीसरा है 2011 की जनगणना के अनुसार। राजकीय भाषा जो है वह हिंदी है, द्वितीय राजकीय भाषा उर्दू है। और राजकीय प्रतीक देख लेते हैं। राजकीय वृक्ष क्या है तो पीपल है। राजकीय पुष्प गेंदा। राजकीय पशु जो है Bihar का वह बैल है। 2013 से पहले रीछ था। ये भी आप लोग याद रख सकते हैं क्योंकि एग्जाम में पूछ सकता है कि 2013 से पहले Bihar का राजकीय पशु क्या था तो रीछ था। उसके बाद राजकीय पक्षी जो है वह गौरैया है। पहले आपको नीलकंठ नक्ता था। भौगोलिक परिचय देख लेते हैं। अक्षांशीय विस्तार 24 डिग्री 20 10 से 27 डिग्री 31 15 उत्तरी अक्षांश। आपको पूछता है कि इस अक्षांशीय विस्तार। उसके बाद देशांतरीय विस्तार देख लेते हैं। तिरासी डिग्री उन्नीस फाइव जीरो से अट्ठासी डिग्री सत्रह फोर जीरो पूर्वी देशांतर। क्षेत्रफल देख लेते हैं कितना है तो क्षेत्रफल जो है चौरानवे हज़ार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। लंबाई जो है Bihar का लंबाई उत्तर से दक्षिण में 345 किलोमीटर है और चौड़ाई जो है Bihar का पूरब से पश्चिम में चार सौ तिरासी किलोमीटर है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं शहरी क्षेत्रफल जो है वह दस सौ पंचानवे पॉइंट फोर नाइन वर्ग किलोमीटर है। ग्रामीण क्षेत्रफल जो है वह आपको बानवे हज़ार दो सौ बावन पॉइंट इक्यावन वर्ग किलोमीटर है और समुद्र तल से ऊंचाई जो है एक सौ तिहत्तर फीट है। समान वर्षण जो है बारह सौ पाँच मिलीमीटर वर्ष 2019 में ग्यारह सौ चौरानवे पॉइंट सात मिलीमीटर था। औसत वर्षा वर्षा दिवस जो है औसत वर्षा दिवस बावन पॉइंट पाँच दिन यानी कि एक वर्ष में।
इसकी अवस्थिति देख लेते हैं। Bihar जो है वह भारत के पूर्वी भाग में स्थित है। यह एक भू आवेशिष्ट राज्य है, भू आवेशिष्ट राज्य है। यह उत्तर में इसके नेपाल देश है, दक्षिण में जो है वह झारखंड है, पूर्व में दक्षिण में झारखंड, पूर्व में झारखंड एवं पश्चिम बंगाल तथा पश्चिम में जो है वह उत्तर प्रदेश राज्य से घिरा है। उसके बाद Bihar नेपाल की संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय सीमा सात सौ उनतीस किलोमीटर लंबी है। प्रशासनिक परिदृश्य देख लेते हैं। प्रमंडल कितने हैं? नौ प्रमंडल है Bihar में। पटना, मगध, सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, मुंगेर एवं भागलपुर। जिला कितने हैं? तो अड़तीस गो जिला है। अनुमंडल कितने हैं? तो एक सौ एक अनुमंडल है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सामुदायिक विकास खंड जो है वह पाँच सौ चौंतीस है। पंचायत कितने हैं? तो पंचायत आपके चौरासी सौ छः जो है वह पंचायत हैं। उसके बाद राजस्व ग्राम जो है वह आपको पैंतालीस हज़ार एक सौ तीन है। नगरीय संकुल समूह जो है वह चौदह है। नगर कितने हैं? एक सौ निन्यानवे नगर है। पुलिस थाना जो है आठ सौ तिरपन पुलिस थाना है। पुलिस जिला कितने हैं? तो चौवालीस। महानगर का कितने हैं? तो एक महानगर है जो कि पटना। विधानमंडल तो द्विसदनीय है, यानी कि विधानसभा एवं विधान परिषद है। विधानसभा सीटों की संख्या दो सौ तैंतालीस है। उसके बाद विधान परिषदों में सदस्यों की संख्या जो है वह पचहत्तर है। लोकसभा में सीटों की संख्या चालीस है। ये सब आप लोग याद कर लीजिएगा, याद नहीं होगा तो इसे नोट कर लीजिएगा। राज्यसभा में सदस्यों की संख्या कितनी है? तो सोलह है। लोकसभा में अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति की आरक्षित सीटें, लोकसभा में अनुसूचित जाति की आरक्षित सीटें जो है वह छः है। विधानसभा में अनुसूचित जाति की आरक्षित सीटें जो है वह अड़तीस है। विधानसभा में अनुसूचित जनजाति की आरक्षित सीटें जो है वह आपका दो है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाले राज्य जो है वह तीन है। एक झारखंड है, दूसरा उत्तर प्रदेश है और उसके बाद तीसरा जो है वह पश्चिम बंगाल है। देख लेते हैं झारखंड से कौन-कौन से आपका जिला जो है वह आपको लगे हुए हैं। झारखंड से जो जिला स्पर्श करते हैं इसमें रोहतास, रोहतास, औरंगाबाद, गया, नवादा, जमुई, बांका, भागलपुर और कटिहार है। उसके बाद उत्तर प्रदेश से रोहतास, कैमूर, बक्सर, भोजपुर, सारण, सिवान, गोपालगंज और पश्चिम चंपारण है। उसके बाद पश्चिम बंगाल से जो सीमा है सटे हुए वो कटिहार, पूर्णिया, किशनगंज है। राज्य की सीमा को स्पर्श करने वाला देश है नेपाल। नेपाल से सटे Bihar के जिले हैं पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, सीतामढ़ी, मधुबनी, सुपौल, अररिया और किशनगंज। दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी तरह हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। तो चलिए आगे देखते हैं। भारत के कुल क्षेत्रफल में प्रतिशत है दो दशमलव आठ छः। कुल वन जो है Bihar के क्षेत्रफल का प्रतिशत है सात दशमलव सात छः दो हज़ार उन्नीस के आपको वन रिपोर्ट के अनुसार। दोस्तों यह आपको करेंट में जितना भी इसमें दिया होगा प्रेजेंट का ही हम डाटा लेकर के आए हैं। जलवायु जो है इसमें यह आपको मानसूनी जलवायु है। सबसे बड़ी नदी जो है यह गंगा है। सबसे गर्म कुंड है ब्रह्मा कुंड जो है वो सबसे गर्म गर्म कुंड है। सर्वाधिक पाई जाने वाली मिट्टी है जलोढ़ मिट्टी है। सबसे खाद्य फसल सर्वप्रमुख सर्वप्रमुख खाद्य फसल जो है वह चावल है। सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले तीन जिले घटते क्रम में पश्चिम चंपारण, गया और पूर्वी चंपारण। उसके बाद सबसे कम क्षेत्रफल वाले तीन जिले बढ़ते क्रम में शिवहर, अरवल और शेखपुरा। जनसंख्या 2011 को भी हम लोग इसमें देख लेते हैं। यह Bihar की जनसंख्या है। कुल जनसंख्या जो है वह दस करोड़ चालीस लाख निन्यानवे हज़ार चार सौ बावन और पुरुष जनसंख्या जो है आपका पाँच करोड़ बयालीस लाख बयालीस लाख अठहत्तर हज़ार एक सौ संतावन और महिला जनसंख्या है चार करोड़ अंठानवे लाख इक्कीस हज़ार दो सौ पंचानवे। जनसंख्या घनत्व ग्यारह सौ छः प्रति वर्ग किलोमीटर। जनसंख्या वृद्धि दर जो है वह पच्चीस दशमलव चार दो परसेंट है, यानी कि भारत की कुल जनसंख्या का आठ दशमलव छः जीरो। लिंग अनुपात कितना है तो नौ सौ अठारह लिंग अनुपात है और शिशु लिंग अनुपात नौ सौ पैंतीस है। साक्षरता दर इकसठ दशमलव आठ जीरो परसेंट जो है यह Bihar की साक्षरता है।
पुरुष साक्षरता इकहत्तर दशमलव दो परसेंट, महिला साक्षरता जो है इक्यावन दशमलव पाँच परसेंट। ग्रामीण साक्षरता दर जो है वह उनसठ दशमलव सात आठ परसेंट है, जो कि आपका पुरुष इसमें ग्रामीण में उनहत्तर दशमलव छः सात परसेंट और महिला उनचास परसेंट है साक्षरता ग्रामीण में। उसके बाद शहरी साक्षरता दर जो है वह छिहत्तर दशमलव आठ छः परसेंट है, जिसमें पुरुष बिरासी दशमलव पाँच छः परसेंट है। उसके बाद महिला जो है वह सत्तर दशमलव चार नौ परसेंट यानी कि शहरी साक्षरता दर है। उसके बाद ग्रामीण जनसंख्या देख लेते हैं। ग्रामीण जनसंख्या जो है वह अट्ठासी दशमलव सात एक परसेंट है। शहरी जनसंख्या जो है वह ग्यारह दशमलव दो नाइन परसेंट है। सर्वाधिक जनसंख्या वाले तीन जिले पटना, पूर्वी चंपारण और मुजफ्फरपुर है। फिर इसमें न्यूनतम जनसंख्या वाले तीन जिले शेखपुरा, शिवहर और अरवल जो है न्यूनतम जनसंख्या वाले तीन जिले हैं। सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाले तीन जिले शिवहर, पटना और दरभंगा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं न्यूनतम जनसंख्या, न्यूनतम जनघनत्व वाले तीन जिले कैमूर, जमुई और बांका है। न्यूनतम जनघनत्व वाले तीन जिले हैं। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सर्वाधिक लिंगानुपात वाले तीन जिले गोपालगंज एक हज़ार इक्कीस जो है एक हज़ार पर एक हज़ार इक्कीस है, यानी कि एक हज़ार महिला में एक हज़ार इक्कीस पुरुष हो जाएंगे, यानी कि सर्वाधिक लिंगानुपात है जो गोपालगंज। उसके बाद सिवान है नौ सौ अट्ठासी, सारण जो है वह नौ सौ चौवन, यानी कि गोपालगंज जो है वह एक हज़ार पुरुषों पे आपको दस सौ इक्कीस जो है वह महिला है, यानी कि गोपालगंज सर्वाधिक लिंगानुपात। उसके बाद सिवान नौ सौ अट्ठासी है और सारण जो है वह नौ सौ चौवन है। उसके बाद देख लेते हैं न्यूनतम लिंग अनुपात वाले तीन जिले मुंगेर जो है आठ सौ छिहत्तर, भागलपुर जो है आठ सौ अस्सी, खगड़िया जो है आठ सौ छियासी, यानी कि मुंगेर, भागलपुर, खगड़िया जो है न्यूनतम लिंग अनुपात वाले तीन जिले हैं। सर्वाधिक साक्षरता दर वाले तीन जिले रोहतास तिहत्तर दशमलव तीन सात परसेंट, पटना सत्तर दशमलव छः आठ परसेंट और भोजपुर सत्तर दशमलव चार सात परसेंट। उसके बाद न्यूनतम साक्षरता दर वाले तीन जिले पूर्णिया इक्यावन दशमलव जीरो आठ परसेंट, सीतामढ़ी बावन दशमलव जीरो पाँच परसेंट, कटिहार बावन दशमलव दो चार परसेंट। सर्वाधिक पुरुष साक्षरता वाला जिला रोहतास, न्यूनतम पुरुष साक्षरता वाला जिला पूर्णिया, सर्वाधिक महिला साक्षरता वाला जिला रोहतास। उसके बाद न्यूनतम महिला साक्षरता वाला जिला जो है वह सहरसा है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अब हम लोग इसमें महत्वपूर्ण तथ्य को देखेंगे। पटना जिले के फतुहा स्थल के समीप गंगा में मिलने वाली सहायक नदी है, वह है पुनपुन। ये सब भी वी आई क्वेश्चन है। भारत में Bihar का जूट उत्पादन में स्थान है दूसरा। दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और इसे लाइक करना ना भूलें और दोस्तों में शेयर करें। त्रिवेणी नहर जो है, त्रिवेणी नहर का उद्गम होता है गंडक नदी से। कैमूर का पठार प्रसिद्ध है चूना पत्थर के लिए। अनुपम झील Bihar में स्थित है कैमूर जिले में। Bihar का सबसे बड़ा वन्यजीव अभ्यारण्य कैमूर वन्यजीव अभ्यारण्य है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Bihar का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है। Bihar की सुमेश्वर पर्वत श्रेणी का निर्माण काल आपको प्लीस्टोसीन काल में हुआ, प्लीस्टोसीन काल में। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Bihar में राष्ट्रीय राजमार्गों की कुल लंबाई सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय भारत सरकार के अनुसार तिरपन सौ अंठावन किलोमीटर यानी कि इकतीस मार्च 2019 तक, जबकि Bihar बजट 2021-22 के अनुसार चौवन सौ पचहत्तर किलोमीटर है। उसके बाद सितंबर 2020 तक आपका ही है। छोटा नागपुर के जंगल की मुख्यतः वनस्पतियां जो है यह आपको पर्णपाती है। गौतम बुद्ध वन्यजीव अभ्यारण्य और राष्ट्रीय उद्यान अवस्थित है Bihar के गया जिले में। वर्तमान अगस्त 2021 Bihar में कुल जिलों की संख्या 38 है। Bihar के मुख्य खाद्यान्न फसलें चावल, गेहूं और मक्का है। वह खनिज जिसके उत्पादन में Bihar का एकाधिकार है वह है पायराइट। पाई पायराइट जो है इसके उत्पादन में Bihar का एकाधिकार है। गंडक, घाघरा, घाघरा को सरजू बोलते हैं, एवं सोन नदी गंगा में क्रमशः मिलती है। पहलेजा पटना, रेविरगंज सारण एवं विंगवाड़ा पटना के पास। आर्थिक समीक्षा 2020-21 के अनुसार वर्ष 2019-20 में Bihar की शस्य गहनता 144% है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं Bihar सरकार के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा विकसित निर्यात संवर्धन औद्योगिक पार्क संबंधित है उच्च स्तरीय और संरचनात्मक सुविधाओं से युक्त निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र से।
वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या के दृष्टि से Bihar का भारत में स्थान है तीसरा। Bihar के इतिहास में मील के पत्थर के रूप में चिन्हित तिथि है 12 दिसंबर 1911। 22 मार्च 1912 को जारी एक उद्घोषणा के द्वारा बंगाल से अलग Bihar एवं उड़ीसा नाम से नए राज्य का गठन हुआ। सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले इस राज्य के प्रथम उपराज्यपाल नियुक्त किए गए, यानी कि Bihar के प्रथम राज्यपाल, प्रथम उपराज्यपाल नियुक्त किए गए सर चार्ल्स स्टुअर्ट बेले। संयुक्त Bihar एवं उड़ीसा राज्य में विधायी प्राधिकार की स्थापना वर्ष 1913 में हुई। 29 दिसंबर 1920 को Bihar एवं उड़ीसा राज्य को राज्यपाल के शासन वाला प्रांत बनने का गौरव प्राप्त हुआ। नेक्स्ट हम लोग महामहिम माननीय श्री सत्येंद्र प्रसन्न वैरान सिन्हा राज्य के प्रथम भारतीय राज्यपाल नियुक्त किए गए। मार्च 1920 में लेजिस्लेटिव काउंसिल के भवन का निर्माण शुरू हुआ और यह उसी वर्ष बनकर तैयार हो गया। संयुक्त Bihar एवं उड़ीसा राज्य के अंतिम राज्यपाल सर जेम्स डेविड सिफ्टन हुए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की व्यवस्थाओं के अनुरूप 22 से 29 जनवरी उन्नीस सौ सैंतीस की अवधि में Bihar विधानसभा के चुनाव संपन्न हुए। 20 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को डॉक्टर श्री कृष्ण सिंह के नेतृत्व में प्रथम सरकार गठित हुआ था। 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतीस को विधानमंडल का प्रथम अधिवेशन हुआ था और 31 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचालीस को तत्कालीन मुख्यमंत्री डॉक्टर श्री कृष्ण सिन्हा ने अपना इस्तीफा दे दिया और Bihar विधानसभा विघटित हो गई। तो दोस्तों, यह जो हम प्रैक्टिस सेट आप लोग के लिए लाए थे, यह आपको Bihar परिचय से संबंधित क्वेश्चन को लेकर आए थे। आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताएं। और दोस्तों, कल का जो टॉपिक रहेगा आपको, कल का टॉपिक Bihar का प्राचीन इतिहास, Bihar का प्राचीन इतिहास टॉपिक जो है वह कल रहेगा। पूरा टॉपिक इसी से क्लियर किया जाएगा। यह आपको घटना चक्र का समसामयिकी बुक है 2022 का, इससे आपको कल प्राचीन Bihar प्राचीन को ख़त्म किया जाएगा। इसी तरह दोस्तों जितना इसका टॉपिक है वह हम आपको डेली टॉपिक वाइज कंप्लीट करते जाएंगे।
दोस्तों, आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और इसी तरह आपको वीडियो हम बिहार रिलेटेड या बिहार के जो भी एग्जाम हो उसे लेकर के आ रहे हैं, आप इसे सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो का फ़ायदा उठाएं और दोस्तों में शेयर करें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।